अगर हमने सोचा है कि हमको इंजिनेरिंग जैसे एक्जाइम या मेडिकल जैसे एक्जाइम को क्वालिफाई करना है तो अपॉर्चुनिटी हमारे पास होती है बस समय रहते उस अपॉर्चुनिटी को एंकेश करना चाहिए एट कलपरक्ष हम इसी चीज की पूरी कोशिश करते हैं कि जब बच्चे ने डिसाइड क्या है कि उसे कॉंपटेटिव एक्जाम क्लियर करना है तो उसे उस तरीके का पूरा मौहौल मिले उस तरीके के उसको पूरे टेस्ट मिले एनालेसेज, डाउट क्लियरिंग सेशन, फे पेरेंट्स के ट्रस्ट को जाता है जो इतना विश्वास करके बच्चे को एक लंबे समय तक यहां पर रखते हैं और हम भी पूरी कोशिश करते हैं कि उनका ट्रस्ट बनाए रखें और इसी तरीके से आगे भी रिजल्ट देते रहें